Hey guys, welcome और welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? सो गाइस, आज जिस प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहे हैं ये बहुत ही डिफरेंट एंड यूनिक कॉम्बिनेशन के साथ आया है प्रोडक्ट मार्केट में। सो, मैंने सोचा कि uh, शायद बहुत लोग इसके बारे में इंटरेस्टेड हो और आज मैं शेयर करी उसका नॉन स्पॉन्सर्ड रिव्यू। एंड ये है गाइस mamaearth का aloe ashwagandha gel. Aloe vera gel इनका काफ़ी पहले से मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन अभी रिसेंट में ही इन्होंने एलोवेरा के साथ ashwagandha इंग्रेडिएंट मिक्स किया है। इसको थोड़ा सा डिफरेंट यूनिक फॉर्मूला बनाया है और ashwagandha रेंज इनकी अलग से लॉन्च की गई है, जिसमें फेस वॉश, मॉइस्चराइज़र और नाइट क्रीम, डे क्रीम ये सब कुछ अवेलेबल है। तो गाइज़ ये जो aloe Vera जेल है ये थोड़ा सा और ज़्यादा बेनिफिट देता है क्योंकि ये ashwagandha के साथ आता है। ashwagandha जो कि एक रिच एंटीऑक्सीडेंट होता है, स्किन को यूथफुल बनाने में, स्किन को आ, स्किन के एजिंग इफेक्ट को कम करने में मदद करता है। तो गाइज़ ये एलोवेरा एंड ashwagandha के दोनों के गुणों के साथ आता है। सो, अगर अब बात करें इसके प्राइस के बारे में तो गाइज़ ये आता है, फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक सिंगल साइज़ में अवेलेबल है, इसमें कोई छोटा पैकेजिंग नहीं लॉन्च किया गया है, जो मुझे एक चीज़ ड्रॉबैक लगी। इसका छोटा भी अवेलेबल करना चाहिए ताकि जिनको फर्स्ट टाइम ट्राई करना है वो उसका छोटा पैकेजिंग भी यूज़ कर सकते हैं। ये 300 हंड्रेड एम एल की प्रोडक्ट क्वांटिटी के साथ आता है। इसका प्राइस थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ है एंड शेल्फ लाइफ इसकी थ्री इयर्स की है। और अगर बात करें इसकी पैकेजिंग के बारे में तो ये आता है एक ट्रांसपेरेंट पंप बॉटल में एंड बॉटल में प्रोडक्ट की पूरी डिटेल देखने को मिलती है। और ये जो पैकेजिंग है काफ़ी अच्छी है, ये जो प्लास्टिक है ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का रखा गया है। अगर बात करें कंसिस्टेंसी के बारे में तो गाइज़ एक आता है ट्रांसपेरेंट जेल फॉर्म में, जो कि एक जेल है और जेल फॉर्म में ही आना लाजमी सी बात है। और इसमें गाइज़ बहुत लाइट सी भीनी सी फ्रेगनेंस, जो मुझे बहुत अच्छी बात लगी है कि ज़्यादातर जो मैंने aloe Vera जेल बहुत सारे बड़े ब्रांड में यूज़ किए हैं उनमें बहुत स्ट्रॉन्ग फ्रेगनेंस डाल दी जाती है, लेकिन इसमें फ्रेगनेंस बहुत लाइट है एंड कंसिस्टेंसी जेल फॉर्म में है और स्किन में बहुत जल्दी एब्सॉर्ब हो जाता है। Non sticky and non oily finish, कि ये स्किन को बिल्कुल भी ऑयली एंड स्टिकी नहीं बनाता है। और गाइस जैसे कि बहुत लोगों को क्वेश्चन हुआ क्या इसको हेयर में यूज़ किया जा सकता है, नहीं, इसमें कहीं से भी मेंशन नहीं किया गया है कि ये हेयर के लिए है। अगर आपको हेयर के लिए यूज़ करना है तो उसमें अलग से प्योर aloe Vera जेल available है मार्केट में, आप वो ट्राई करें। ये सिर्फ और सिर्फ स्किन के लिए है। गाइस ये paraben free, S L S free है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है, सूट्स ऑल skin type, कोई भी skin type वाला इसको यूज़ कर सकता है एंड ये cruelty free product and vegan है। और गाइज अगर बात करें इंग्रेडिएंट लिस्ट के बारे में तो इंग्रेडिएंट लिस्ट तो आपको स्नैप जो है वो स्क्रीन में मिल जाएगा, आप पॉज करके चेक कर सकते हो। इंग्रेडिएंट लिस्ट का स्नैप तो मैं हमेशा देती हूँ।
ताकि आपको पता चल सके कि प्रोडक्ट में मिक्स किया है। गाइस, इसमें aloe Vera डाला गया है, ये स्किन को मॉइस्चराइज करने में मदद करता है। अश्वगंधा एक एंटीऑक्सीडेंट की तरीके वर्क करता है जो कि स्किन को यूथफुल ग्लो देने में मदद करता है। और इसको अगर आप लॉन्ग टर्म यूज़ करते हैं तो ये रिजल्ट जो है ये बहुत अच्छा मिलेगा स्किन में, क्योंकि ये स्किन को एक लाइट मॉइस्चराइजेशन देगा और वहीं स्किन को एक ग्लो देने में मदद करेगा। तो जिनको एक, जो लोग aloe vera gel यूज़ करके बोर हो चुके हैं, वो कुछ यूनिक सा ट्राई करना चाहते हैं, कोई डिफरेंट इंग्रेडिएंट ट्राई करना चाहते हैं तो उसको यूज़ कर सकते हैं। पैच टेस्ट पहले करने के बाद आप इसको अपने फेस पे ट्राई दे सकते हैं। सो गाइस, पैच टेस्ट कोई भी प्रोडक्ट में मैं हमेशा मेंशन करती हूँ, क्योंकि आ, पैच टेस्ट कर लो तो चीज़ सेफ़ रहती है और आपकी स्किन अलग है, मेरी स्किन अलग है, तो पैच टेस्ट तो मस्ट है कोई भी प्रोडक्ट ट्राई करने से पहले। बाकी गाइस, इसको मैंने यूज़ किया है, ये कहीं से भी एक पिंपल और एक्ने की प्रॉब्लम नहीं देता है, स्टिकी नहीं बनाता एंड इसको लगाने के बाद थोड़ा सा स्किन में कूलिंग इफेक्ट लगता है, जो कि मुझे लगाने के बाद फील होता है। शायद आपको फील हो या ना हो, लेकिन मुझे लगाने के बाद थोड़ा सा हल्का सा एक लाइट सा कूलिंग कूलिंग इफेक्ट लगता है, जिससे मुझे ऐसे लगता है मेरी स्किन बहुत रिफ्रेश सी फील हो रही है, जो मुझे इस प्रोडक्ट के बारे में बहुत अच्छी बात लगी। और जैसे कि समर में जेल मॉइस्चराइज़र या जेल ही ज़्यादा बेटर रहते हैं as compare to cream based moisturiser, क्योंकि वो स्किन को बहुत काला कर देते हैं और इतनी चिलमिलाती गर्मी में इस तरीके की क्रीम और मॉइस्चराइज़र यूज़ करने पे स्किन बहुत ऑयली हो जाती है और वो इनडायरेक्ट वे में पिंपल और एक्ने की प्रॉब्लम कर देती है। इसी वजह से मैं ज़्यादातर जेल पसंद करती हूँ और जेल ही रिकमेंड करती हूँ ताकि स्किन में पिंपल और एक्ने की प्रॉब्लम ना हो। सो गाइज़, ये कोई भी स्किन वाला यूज़ कर सकता है, हैंड एंड बॉडी में इसको ट्राई दे सकता है और ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट मुझे लगा, मैं आपको हाई रिकमेंड करूँगी। सो गाइज़, आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया, हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। कोई कोई क्वेश्चन, कोई कोई आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। सो गाइस, चलिए मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक रखिए आप अपना ख्याल, टेक केयर।